नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल THE EXAM TOPPERS में। आज हम बात करेंगे 5 फ़रवरी 2019 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस के बारे में, जिनकी देश में आयोजित होने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में आने की सबसे ज़्यादा संभावना बनती है और हमारे नॉलेज के इंप्रूवमेंट के लिए जानना जरूरी है। आइए पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं। आईसीटी अकादमी ब्रिज 2019 सम्मेलन का उद्घाटन देश में कहाँ किया गया? इसका सही आंसर है तमिलनाडु। हाल ही में तमिलनाडु के सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर एम मणिकंदन ने शहर में आईसीटी अकादमी ब्रिज 2019 सम्मेलन का उद्घाटन किया। यह आईसीटी अकादमी द्वारा आयोजित सम्मेलन का सैंतीसवां संस्करण है। अगला प्रश्न है, भारत मोनाको व्यापार मंच का आयोजन देश में कहाँ किया जा रहा है? तो इसका सही आंसर है नई दिल्ली। हाल ही में केंद्रीय वाणिज्य उद्योग और नागरिक उड्डयन मंत्री सुरेश प्रभु ने नई दिल्ली में भारत मोनाको व्यापार मंच का उद्घाटन किया। इसका उद्देश्य भारत और मोनाको के बीच व्यापारिक संबंध बढ़ाने और व्यापार को नई ऊंचाइयां प्रदान करने के लिए किया गया है। अगला प्रश्न, भारत के पर्यटन क्षेत्र में वर्ष 2018 में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है? तो इसका सही आंसर है 19%। हाल ही में केंद्रीय मंत्री के जे अल्फोंस ने घोषणा की है कि देश के पर्यटन क्षेत्र में वर्ष 2018 में 234 बिलियन अमेरिकी डॉलर का राजस्व प्राप्त हुआ है। यह 19% से अधिक की वृद्धि दर्ज करता है। यह घोषणा गुवाहाटी में आयोजित द्वितीय आसियान भारत युवा शिखर सम्मेलन में की है। विश्व यात्रा और पर्यटन परिषद की 2018 की रिपोर्ट के अनुसार पर्यटन क्षेत्र में देश को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में 1 फरवरी 2019 से किस नई नीति को देश में लागू किया गया है? यह क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए ध्यान से पढ़िएगा। इसका सही आंसर है ई कॉमर्स नीति। हाल ही में भारत की नई ई कॉमर्स नीति 1 फरवरी 2019 से पूरे देश में लागू हो गई है। ई कॉमर्स कंपनियों के लिए नीति नियमों का एक नया सेट बनाया गया है। उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग, पहले डीआईपीपी ने, जिसे पहले डीआईपीपी कहा जाता था, उसने सरकार के संशोधित विदेशी प्रत्यक्ष निवेश एफडीआई नियमों में खुद को संरेखित करने के लिए 60 दिनों की अवधि दी थी। इसके चलते यह लागू की गई है। इसकी महत्वपूर्ण विशेषता है कि विक्रेताओं के माध्यम से उत्पादों की बिक्री से बार्स ऑनलाइन खुदरा विक्रेताओं जिनमें उनका इक्विटी हित हो, साथ ही उन्हें केवल अपने प्लेटफॉर्म पर उत्पाद बेचने के लिए ब्रांडों के साथ विशेष सौदों में प्रवेश करने से रोकती है। अगला प्रश्न जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, सीबीआई के नए डायरेक्टर के लिए किसे नियुक्त किया गया है?
इसका सही आंसर है ऋषि कुमार। हाल ही में ऋषि कुमार शुक्ला को सीबीआई का नया डायरेक्टर बनाया गया है। ये मध्य प्रदेश कैडर के उन्नीस सौ तिरासी बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। इससे पहले वे मध्य प्रदेश में डीजीपी के रूप में कार्य कर रहे थे, जिन्हें हाल ही में मध्य प्रदेश में नवनिर्मित कमलनाथ सरकार ने हटा दिया था। इनके ऊपर एक वीडियो भी, भी बनाया है जिसे आप देख सकते हैं और इनसे जुड़ी अन्य उसमें सभी जानकारियां दी गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में नेपाल के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही आंसर है नीलांबर आचार्य। हाल ही में नेपाल के पूर्व कानून मंत्री नीलांबर आचार्य को भारत में देश का नया राजदूत नियुक्त किया है। राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने काठमांडू में श्री आचार्य को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। भारत में नेपाली राजदूत का पद दीप कुमार उपाध्याय द्वारा 2017 में राजनीति में शामिल होने के बाद इस्तीफा दे देने के बाद से खाली था। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया गया? यह क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है जिसके आने वाली एग्जाम्स में सबसे ज़्यादा पूछे जाने की संभावना बनती है। तो इसका सही आंसर है 4 फरवरी। हाल ही में विश्व में 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस विश्व स्तर पर मनाया गया। इस वर्ष विश्व कैंसर दिवस का आयोजित आयोजन करने वाले Union for International Cancer Control ने थीम के साथ एक नया वर्ष 2019 से 21 तक 3 वर्ष का अभियान शुरू किया है, जिसका नाम है I am और I will. Next question, pro wrestling league के चौथे संस्करण का खिताब किस टीम ने जीता है? इसका सही आंसर है हरियाणा हैमर्स। हाल ही में हरियाणा हैमर्स ने प्रो रेसलिंग लीग के चौथे संस्करण में जीत हासिल की है। उन्होंने गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय के इंडोर स्टेडियम ग्रेटर नोएडा में हुए इस फाइनल मुकाबले में पंजाब रॉयल्स को 6-3 से हराया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभिराम शर्मा ने विरोध स्वरूप किस भारतीय सम्मान को लौटाया है? यह क्वेश्चन भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसका सही आंसर है पद्मश्री अवार्ड। प्रख्यात मणिपुरी फिल्मकार अरिबम शर्मा ने 3 फरवरी 2019 को अपना पद्मश्री पुरस्कार लौटा दिया है। उन्होंने 2006 में यह पुरस्कार प्राप्त किया था और इसे नागरिक विधेयक के विरोध स्वरूप लौटाया गया है। शर्मा अपनी फिल्मों संगई, ईशानो, इमनी निंगेट आदि के लिए कई राष्ट्रीय पुरस्कारों को भी हासिल कर चुके हैं। Next question, chief justice of India Ranjan Gogoi ने किस राज्य के नए उच्च न्यायालय के भवन का उद्घाटन किया है? इसका सही आंसर है आंध्र प्रदेश। हाल ही में रंजन गोगोई ने 3 फरवरी 2019 को अमरावती में आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के नए भवन का उद्घाटन किया है। यह लगभग 150 करोड़ रुपए की लागत से बना है, जिसमें 16 कोर्ट हॉल बने हुए हैं। राज्य के विभाजन के साढ़े चार साल बाद आंध्र प्रदेश को आखिरकार अपना खुद का न्यायालय मिल ही गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने होवोई जे क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? इसका सही आंसर है ईरान। हाल ही में ईरान ने 1350 किलोमीटर की क्षमता वाली एक नए क्रूज मिसाइल के सफल परीक्षण की घोषणा की है। यह होवेई जे क्रूज मिसाइल का 1200 किलोमीटर की रेंज में सफल परीक्षण किया गया है। यह निर्धारित लक्ष्य को भेदने में भी सटीक रही। यह बहुत कम ऊंचाई पर उड़ती है और कम से कम समय में लॉन्च के लिए तैयार हो सकती है। परीक्षण ईरान की 1780 की इस्लामिक क्रांति के जश्न के मौके पर हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विदेश मंत्रालय और असम सरकार के सहयोग से भारत आसियान युवा शिखर सम्मेलन का आयोजन देश में कहाँ किया जा रहा है? इसका सही आंसर है गुवाहाटी। विदेश मंत्रालय और असम सरकार के सहयोग से यह सम्मेलन असम के गुवाहाटी में आयोजित किया जा रहा है। इसका विषय कनेक्टिविटी समृद्धि को साझा करने का मार्ग यह रखा गया है। इस सम्मेलन में 10 आसियान देशों और भारत के युवा प्रतिनिधि भाग ले रहे हैं। अगला प्रश्न है, 100 टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच खेलने वाली पहली एशियाई महिला क्रिकेटर कौन बन गई हैं? इसका सही आंसर है सना मीर। हाल ही में पाकिस्तान की सना मीर 100 टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाली पहली एशियाई महिला क्रिकेटर बन गई हैं। इन्होंने कराची में वेस्ट इंडीज के खिलाफ अंतिम टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलकर यह उपलब्धि हासिल की है। अगला प्रश्न है, विश्व के सबसे बड़े शिल्प मेले सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय मेले का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? इसका सही आंसर है भारत। यह मेला विश्व का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय मेला है। यह 1 से 17 फरवरी 2019 तक हरियाणा के फरीदाबाद में आयोजित किया जाएगा। यह इस मेले का 33वां संस्करण है। इस बार इसका विषय वस्तु राज्य महाराष्ट्र है। इसका उद्घाटन महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने किया था। तो यह था आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स का सेशन। अब बात करते हैं पिछले प्रश्न के उत्तर। पिछले सेशन में प्रश्न पूछा गया था कि केंद्र ने संगठित और असंगठित क्षेत्रों के श्रमिकों के लिए किस पेंशन योजना की घोषणा की गई है? तो इसका सही आंसर है प्रधानमंत्री श्रम योगी मानव धन योजना। आज का महत्वपूर्ण प्रश्न है कि किस राज्य में काला घोड़ा उत्सव का उद्घाटन किया गया है? इसके ऑप्शंस हैं मेघालय, बी उत्तर प्रदेश, सी महाराष्ट्र और चौथा ऑप्शन है जम्मू कश्मीर। अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दें और आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching. जय हिंद।